हेलो एवरीवन वेलकम नौ वी विल स्टड़ी दे सब्जेक्ट रिसेंट एडवांसेज ऑफ डी आर्टी पार्ट सेकेंड जैसे कि अपना रिसेंट एडवांसेज में टोपिक चल रहा था कंप्यूटर टॉमोग्राफी सिटी स्कैन सिटी स्कैन के अंदर हम यहां पे जनरेशन के बारे में डिसकस कर रहे थे और जनरेशन दैट मेंज कि जो शिटी की मशीन है उसमें मोडिफिकेशन ठीक है तो जैसा कि आपने यहां पे पढ़ा था कि साथ जनरेशन के बारे में हमें यहां पी डिसकस करना है जिस सेवन्थ जनरेशन को डिसकस करना जो कि इस वक्त आपकी मोडन जनरेशन और वक्त इस काम में ली जाती है अब जो मशीन काम में ली जाती है उसके बारे में आज हम डिसकस करेंगे तो पीछे की जनरेशन के बारे में अगर डिसकस किया जाए तो मेंजली आपकी छे जनरेशन थी जो आपकी में जो फर्स्ट, सेकेंड, फर्ड और फॉर्ट जनरेशन थी जिसमें ज़्यादा मोडिफिकेशन किये गए थे ठीक है उनके डिसएडवांटेस थी क्योंकि पर problems का सामना करना पड़ा और हमने machine को fourth generation में modify किया था fourth generation में modify करने के बाद में कुछ special diagnostic procedure करने के लिए हमने fifth generation invent की ठीक है और then उसके बाद में fourth generation को और modify किया जिसको हम फिर sixth generation that means helical city के नाम से जानते हैं और helical city में क्या था कि आपका जो x-ray tube का motion है उसके साथ साथ में that means x-ray tube जब rotate करती है तो उसके साथ साथ में patient का जो couch होता है that means couch भी वहाँ पे move करता है और couch move करने के कारण में वहाँ पे जो slices बनती है वो like helical that means उनकी जो structure होती है वो helical structure होती है जैसा कि हमने last lecture में images के through, diagrams के through और theory के through अच्छे से समझा था तो हमने वहाँ पे देखा था कि fourth generation को that means fourth generation में उन्होंने कुछ चीजे add की for example slip rings add किये थे that means fourth generation को modify करके ही sixth generation बनाई गई थी ठीक है और उसका helical city नाम इसलिए रखा गया था क्योंकि उसमें जो scanning होती थी वो कौन सी scanning होती थी, helical scanning होती थी, आज हम बात करते हैं अपनी seventh generation की तो जो seventh generation है उसका भी एक special नाम रखा गया है जो की है आपका multi slice city scan अब जैसा कि जो आपका helical city था, वहाँ पे भी आप जो helical word था वो पूरी जो machine थी उसके modification से related था ठीक है, तो यहाँ पे भी अगर आपन बात करते हैं multi slice की, ठीक है, तो multi slice that means यहाँ पे single, वहाँ पे जो slices जो आपकी fourth generation थी, third generation थी इनमें भी slices में अपन image लेते थे multi slice city scan, इसके short form अगर बात की जाए तो MSCT, uses seventh generation city that employs multi detector array, MDA that means कि multi slice जो city scanner वो आपकी seventh generation है, ठीक है और इसमें इन्होंने modification जो किया, that means जो main modification था, multi detector array, MDA, detector array समझते हो वहाँ पे आप solid state detector या फिर आपके जो ionization detectors है, detectors के यहाँ पे बात हो रही है, बट array का मतलब arrangement, और detector use ना करके multi detector use किया जाएगा, अब जैसा है कि आपके यहाँ पे दो चीज़े confuse हो रहे हो आप, एक तो ऐसा कि वहाँ पे slices तो जादा ली जाती थी, बट अब हम बात कर रहे हैं कि single slice, multi slice, और दूसरा, detectors, detector वहाँ पे भी संख्या में जादा थे, बट फिर भी हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे single detector array और multi detector array तो यह जो आपका confusion है, यह आपका confusion just अभी इस slide के बाद में हम इसका diagram देखेंगे, diagram देखते ही आपका यह confusion दूर हो जाएगा, the MDA is a multiple solid state detector design in rows and columns example 16 into 16 is equal to 256 pixels, that means यहाँ पे जो multiple detectors arrange किये जाते थे, वो row और column दोनों में arrange किये जाते थे, तो जैसा कि अगर example अपन लेके चलें, यहाँ पे 16 into 16 का इन्होंने example लिया तो एक matrix बनेगी, matrix में फिर pixel होगा और pixel में फिर voxel होगा, और यहाँ पे आपके 256 pixels बनती है, तो जैसा कि हम terminologies में बात की थी, pixels की, voxels की matrix ही, वो terminologies अभी तक अपनी 5 generation, 6 generation में काम में नहीं आई, तो that means वो terminology हमने किस के लिए पड़ी थी, multi slice CT के लिए यहाँ पे उसको पड़ा था, ठीक है, it has separate data acquisition channel for each detector, and electrically one can combine a group of detector elements, that means कि जो आपका each detector है, हर detector वो अलग से data acquire करता है, store करता है, collect करता है, and electrically one can combine with a group of, but electrically क्या होता है, आपका एक detector, other detector से भी क्या रहता है, connected रहता है, या फिर detectors के group से connected रहता है, तो अब हम बात करते है, diagram के through, तो जैसे कि आप यहाँ पे 2 city की diagram देख रहो, अपना एक तो multi slice city और एक आपका normal city जिसमें अभी तक अपनी 5 generation, 6 generation थी, तो यहाँ पे आप देख रहे हो, कि detectors जो है, वो numbers में जादा है, but linear arrangement है इनका, ठीक है, तो इसलिए इनको single slice detector कहा जाता है, because, single slice और single detector, because इनमें केवल एक लंबा detector होता था, फिर उसके बाद में दूसरा, एक लंबा detector, that means, वो detector उपनी ज अपन बात करते हैं, तो जैसे देख सकते हो, कि आपका single detector था, उसको भी इन्होंने parts में divide कर दिया, और जैसे अपन उसको parts में divide करते हैं, तो यहाँ पे आपकी matrix बनती है, और matrix में फिर pixels और voxels आते हैं, तो that means, कि यहाँ पे क्या होगा, अपन किसी भी body organ की, अगर image ले रह और दूसरा, जितना data आपको scan करना, उतना ही अपन यहाँ पे scan करके, आपकी machines या जो आपकी machine है, वो reconstruct, image को reconstruct करके देगी, ठीक है, तो आप दोनों machines में देख सकते हो, कि आपकी जो x-ray है, वो fan beam use कर रहे है, scan slice, slices के बाद में नीचे, जो main यहाँ पे modification किया है, वो इन्होंन पार्ट्स हो गए थे, और पार्ट्स होने से क्या हो गया, तो आपको पता है कि अपन कौन सी scanning कर रहे है, computed tomography में अपना क्या aim होता है, कि जो part अपने को नहीं चाहिए, उसको remove करना, तो यहाँ पे अगर अपने पास parts जादा होंगे, तो that means, कि जो data अपने को चाहिएगा, अपने को केवल उसी की image मिलेगी, बाकी का data यहाँ पे जादा से जादा remove हो जाएगा, और जैसा कि वो जो diagram था, वो आपका समझने के लिए था, बनाने के लिए कि नहीं था, अगर बना सकते हो तो आपकी इच्छा है, बट यह जो diagram है आपके बनाने के लिए, यहाँ पे आ यह इसको कहा जाता है, multi slice और, या फिर multiple detector, city scan, अब अपन next बात करते हैं, इसकी theory की, diagram आपको इसी लिए दिखाया गये थे, यहाँ पे ताकि आपके समझने में problem ना हो, it is available in two designs, जैसा कि multi slice city की बात करते हैं, तो जैसा कि multiple detectors की अगर अपने यहाँ पे बात करेंगे, तो इसकी दो designs है, एक है adaptive array और एक है linear array, अब जैसा कि array के बारे में मैंने आपको बता दिया था, पहले भी transition में भी यह word आया था, अपना detectors में भी आ रहा है, array arrangement के लिए होता है, तो जैसा है कि उन्होंने linear की बात किया, सबसे पहले पन linear की बात करते है, linear that means कि सारे के सारे जो एक line में जो detectors arrange होंगे, दूसरा है यहाँ पे adaptive, इन दोनों में main difference आप समझ सकते हो, कि जो आपका linear array होता है, वहाँ पे जितने भी आपके detectors आप use कर रहे हो, उन सब की width, length या फ same नहीं होंगे, उनका arrangement तो उनका भी linear ही होगा, जैसा कि arrangement आपका linear array का है, या फिर जैसा आप diagram में पीछे देख रहे थे, diagram में देखा था, same वैसा है का वैसा ही arrangement होगा दोनों का, बट difference दोनों में इतना होता है, कि adaptive में क्या होता है, कि इनका dimension same नहीं होता, सारे के सारे जो detectors होते हैं, इन सब का dimension अलग-अलग होता है, बट linear array में सब detectors का dimension same होगा, तो दो design में आपकी machine available होती है, MSCT, multiple slice city uses third generation city with helical scanning and low voltage slip ring, जैसा है कि हमने sixth generation में बात की थी, कि जो आपकी sixth generation city थी, वो fourth generation को modify की गए थी, वैसे ही आपकी जो multiple slice city है, वो third generation को modify किये गए, third generation city को हमने modify किया, with helical scanning, और उसमें कौन सी मिलाई इनोंने, sixth मिलाई, तो जैसा कि अगर आप समझ सकते हो, sixth में आपकी कौन सी थी, fourth थी, अब जो आपकी multiple slice है, उसमें इनोंने third काम में ले ली, और sixth भी काम में ले ली, तो fourth अपने आप आगई, तो that means, यहापे कितने generation को इ इनोंने enroll कर लिया, that means, कि तीनों मशीनों को इनोंने join करके, एक नई मशीन यहापे बनाई, and low voltage slip rings, जैसा कि हमने sixth generation में बात की थी, वहाँ पे slip rings काम में ली जाते थी, यहाँ पे इनोंने slip ring काम में ली, but low voltage काम में ली, the collimator spacing is wider, and more x-rays are used in producing image data, यहाँ पे जो collimator का space था, व but reduces spatial resolution in the slice thickness dimension, that means, कि जैसे ही अपन collimator को ज्यादा open करते हैं, किसी भी single array scanner में, that means, single detector के अंदर, तो वहाँ पे क्या होता है, increases the slice thickness, वो slice की thickness को increase करता है, जैसा कि हमने sixth generation में पढ़ा था, कि या फिर आपन ने third generation में यह चीज़े discuss की थी, कि जो आपका collimator की opening हो, वही आपको decide क करती है, कि कितनी slice की thickness होगी, but reduces spatial resolution, but इसमें क्या होता है, thickness तो बढ़ जाती है, लेकिन resolution कम हो जाता है, in the slice thickness dimension, जो आपकी slice की thickness की dimension है, वो आप बढ़ा लोगे, बढ़ जाएगी, जैसे जैसे आप collimator को open करोगे, slice की thickness बढ़ेगी, but जो image का resolution है, वो decrease हो जाता है, तो यहाँ पर आपने देखा कि multiple slice में, that means multiple detector, अपन दोनों बात एक ही कर रहे है, यहाँ पर multiple slice, that means multiple detector ही हो रहा है, यहाँ पर, जब तक multiple detector यहाँ पर नहीं होंगे, multiple slices नहीं बनेंगी, hence slice thickness is controlled by the detector size, not by the collimator, that means, कि जो अभी अपन ने बात की, कि आपकी जो collimator, slice की thickness को क्या कर रहा था, control कर रहा था, यह आपका कौन सी generation में था, 3rd और 6th generation में, बट ऐसा 7th generation में नहीं है, 7th generation में slice की थिकनेस को कौन control करता है, detector, hence the slice thickness is controlled by the detector size, detector की जो size होगी, उसी के according यहाँ पर, आपकी slice की थिकनेस आपको मिलेगी, hence the detector pitch is defined as the, तो जैसा कि अपनी 6th generation में थी, वहाँ पर अपने क्या किया था, collimator pitch को define किया था, अब यहाँ पर आपकी slice की थिकने से, वो कौन define कर रहा है, detector define कर रहा है, तो अपन यहाँ पर detector pitch को define करेंगे, और detector pitch आपकी क्या होती है, detector pitch is equal to total moment पर 360 degree rotation के entry upon detector width, जैसा कि आपका collimator pitch में, आपने, जो rotation था, आपका x-ray tube का, उसको collimator की width से divide गया था, वैसे यहाँ पर detector की width से divide करेंगे, ठीक है, the collimator pitch and detector pitch of a given city is related as follows, और जो 6th और 7th generation दोनों, आपकी जो helical city और multiply city, multiple slice, या फिर multi slice जो city है, इसमें जो आपने बात की, यहाँ पर detector pitch की और collimator pitch की, तो इन दोनों के बीच में भी एक relation होता है, वो relation क्या है, collimator pitch is equal to detector pitch upon n, और n क्या है, यहाँ यहाँ पर where n is equal to number of detector array in multi slice city, कि multiple, जो आपकी multi slice city है, उसमें कितने number of detectors use किये गए है, the number of x-ray detected is 4 times higher than that of a single array of 1.25 mm, जैसा कि अगर अपन multiple, या फिर multi slice city की बात करें, तो comparison to the single slice, तो single slice में जो आपका 1.25 mm का जो detector होता था, उसके according, या फिर उससे अगर अपन compare करें, तो आपके multi slice city में, आपकी जो x-rays detect की जाती है, वो 4 गुना ज़्यादा की जाती है, और वेसी बात, अगर आप 4 गुना ज़्यादा x-rays detect करोगे, that means, आप 4 times, किसी भी body organ, उसकी जो आप data collect कर रहे हो, वो भी आपका कैसा है, 4 times, जादा है, तो that means, आपके पास यहाँ पे जादा data collect होगा, जादा data collect होगा, that means, diagnosis आप किसी भी body organ का अच्छे से कर पाओगे, further 2.5 mm, 3.75 mm, 5 mm slices may be obtained from the same acquisition by combining more than one detector signal, यहाँ पे अपना जो 6th जो आपकी generation थी, वहाँ पे single slice अपन detector यूज़ गर रहे थे, जैसे अपन detectors की संख्या बढ़ाते हैं, detectors की संख्या बढ़ाने से हम यहाँ पे slices की thickness भी increase कर सकते हैं, 2.5 mm की अपन slice भी यहाँ पे ले सकते हैं, 3.75 mm की slice thickness भी अपन ले सकते हैं, और 5 mm की slice thickness भी अपन यहाँ पे ले सकते हैं, thus this machine uses maximum x-ray output by reducing heat loading of the machine resulting in better efficiency, तो आपकी यह जो machine थी यहाँ पे क्या था, x-rays यह ज़रूर ज़्यादा काम में ले रहे थी, ओवेस भी बात है, detectors ज़्यादा होंगे, fan beam की यहाँ पे इनको size increase करने पड़ेगे, ज़्यादा data चाहिए, तो आपको ज़्यादा radiation भी चाहिए और ज़्यादा radiation चाहिए तो आपकी क्या होगा, जो heat, जो anode की heat capacity है, वो आपको, that means वो increase होगी, तो उसका जो heat loading था, उसको भी इन्होंने क्या कर दिया, कम कर दिया, ताकि वो कम, गरम हो, वहाँ पे heat कम निकली, यह भी इन्होंने modification किया, by reducing the heat loading of the machine, जो machine की, जो total की, जो heat loading थी, वो भी कम कर दिया गई थी, resulting in better efficiency, तो सारा का सारा जो आपको result मिल रहा था, वो एक अच्छी efficiency में यहाँ पे मिल रहा था, these city scanner are available in 8, 16, 64, और higher slices model, तो यहाँ पे जैसा कि अगर आप बात करते हो, कि इनके slices की, जो models की बात की जाती है, तो यह आपको 8, 16 और 64 slices में मिलती है, that means अगर आपन 8 की बात करते हैं, यहाँ पे, तो एक matrix की, यहाँ पे अगर बात की जाए, आज कल जो और अपनी जो modern आ रही है, वो 256 में भी आ रही है, ठीक है, that means row और column, ठीक है, की बात की जाए, तो यहाँ पे 8 row और 8 column होंगी, 16 row और 16 column होंगी, और 64 rows और 64 columns होंगी, जितनी ज़्यादा आप slices बढ़ाओगे, उतनी ज़्यादा आपको image अच्छी मिलेगी, data अच्छा मिलेगा, data ज़्यादा मिलेगा, that means यहाँ पे, जो भी आप diagnosis कर रहे हैं, वो अच्छे से कर पाओगे, बढ़िया कर पाओगे, उसके quality अच्छी होगी, तो यह आपकी थी, multi-slice city, multi-slice city की हमने बात कर लेगी, किस तरीके से इन्होंने इन्मोडिफिकेशन किया, that means कि पीछे की जितनी भी generation थी, उनको that means आपकी जो first generation थी, second generation थी, उसको modify करके third बनाई गी थी, उसको modify करके fourth बनाई थी, इन्होंने third भी काम में ले ली, fourth भी काम में ले ली, ठीक है, और इन्होंने sixth generation भी काम में ले ली, fifth generation अपन यहाँ पर इसलिए काम में नहीं ले पाई, क्योंकि fifth generation एक special generation थी, special diagnostic procedure के लिए वो बनाई गई थी, अब अपन बात करते हैं, यहाँ पर MSCT की advantages की, बात करें अपनिया, फिर scanning time की बात करें, वो reduce हो जाएगा, shorter exposure time, इसका shorter, जो मतलब exposure time था, वो, कम था, with improved resolution, resolution इसका अच्छा था, image quality आपको अच्छी मिल रही थी, with thinner slices, slices की thickness भी क्या हो चुकी थी, कम हो चुकी थी, that means, इन्होंने single slices के भी क्या कर दिया था, parts में divide कर दिया था, ओ तो obvious ही बात है, कि आपकी slices की thickness आपको कम मिलेगी, 3D anatomical reconstruction, यहाँ पर images की 3D image भी बनाई, जा सकती थी, जो आपकी body organ जिसका आप diagnose कर रहे हो, उसके आप 3D image बना सकते थे, and increased volume coverage per unit time, और per unit time में जो volume जो आइतन आप जो भी body organ को आपको cover करना है, उसका amount बढ़ा दिया गया था, यहाँ पर unit time में हम ज़्यादा से ज़्यादा data यहाँ पर acquire कर रहे थे, its clinical application includes, that means, इसको सबसे ज़्यादा कहाँ पर काम में लिया जाता है, उसको अपन बोलते हैं virtual endoscopy, that means, उनकी भी हम क्या कर सकते थे, 3D image ले सकते हैं, creation of 3D images using specialized logarithms, that means, जो आपका यहाँ पर computer की अगर बात की जाए, तो computer के software की बात करते हैं, वहाँ पर calculation होती है, equations होती है, images reconstruct की जाती है, तो वहाँ पर logarithm, that means, लोग की साहता से हम क्या कर सकते हैं, 3D images बना सकते हैं, यह आपके क्या थे, इसके advantage थे, multi slice city के advantage थे, तो अवेसी बात है, कि जो आपके multi slice city के advantage है, वही आपकी क्या थे, यहापे all over अपन अगर city की बात करें, तो वह भी क्या थे, advantage थे, because सबसे modern और advantageous जो machine है, वह आपकी multi slice city ही, और अब भी इसी में, इसमें भी modification आ रहे हैं, but उसको हम, as a generation count नहीं कर सकते, because यहाँ पर 7th generation कोई काम में लेके, keval और keval जो detectors की संख्या है, वो बढ़ाई जा रही है, that means, जो multiple slice, जो city थी, या फिर multi slice city थी, उसमें starting में, इन्होंने aids काम में ली, फिर 16, फिर 64, अब 256 भी slices अपने काम में लेते हैं, अब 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 बात कर रहे हैं, अपने computer tomography के benefits की, that means, generation की बात हो गई, आपके components की बात कर ली, आपने principles की बात कर ली, अब अब अपन बात करेंगे, यहाँ पे benefits की, that means, advantage of the computer tomography, total जो आपका computer tomography scanning हो, उसके क्या advantage होंगे, it is painless, non-invasive and accurate procedure, यह एक ऐसा procedure है, जिसमें कोई pain नहीं होता है, non-invasive, कोई surgery नहीं करनी पड़ती है, अपने को, and accurate, एक दम accurate procedure किया जाता है, ability to image bone, soft tissue and blood vessels, all at same time, एक ही time में, मतलब एक ही बार में, अपन तीनों चीज़ों की image ले सकते हैं, bone की भी ले सकते हैं, soft tissues की भी ले सकते हैं, और blood vessels की भी ले सकते हैं, it provides very detailed image of any type of tissue, कोई भी type का tissue हो, चाए वो bone हो, या फिर कोई blood vessels हो, उसकी जो images होती हैं, वो very detailed होते हैं यहाँ पर, that means, अच्छे से अपने को हर चीज़ के बारे में, वहाँ पर पता, चल जाता है, 3D images होती हैं, बहुत ज़्यादा detail होती हैं, यहाँ पर अपने को मिल जाती है, fast and simple procedure in emergency cases, जैसा कि अगर अपन emergency cases की बात करें, जो आपके RTA के जो patient होते हैं, road traffic accident जिसको हम बोलते हैं, या फिर कोई और emergency का case होता है, तो उसमें जो सबसे ज़्यादा prefer की जाती है, वो CT prefer की जाती है, for example, कोई भी आपका accident का case है, तो obviously भी बात है, X-ray करके पता करना है, कि कौन सी bone fracture हुई है, या नहीं हुई है, तो इसलिए अपन वहाँ पे CT को prefer करते हैं, whole body की CT की जाती है, तो whole body की CT के अंदर, जितने भी आपके bones के fracture, damage हुई है, bone damage हुई है, उनके बारे में पता चल जाएगा, और fast और simple procedure होता है, अपन जल्दी भी कर सकते हैं, simple procedure है, आसानी से पूरी body के बारे में, अपने को यहाँ पे पता चल जाता है, cost effective imaging for a wide range of clinical problems, जो भी जितने भी clinical problems हैं, वहाँ पे cost effective imaging होते हैं, that means, कि जितना अपना यहाँ पे पैसा लगता है, उतना अपने को diagnosis यह करके दे देता है, ठीक है, ऐसा नहीं कि पैसा ज़्यादा लग रहा है, but amazing में अपने को diagnosis कम पता चल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे cost effective होती है यह, जितना cost इसमें लगता है, diagnosis उतना अच्छा अपने को यह करके देती है, less sensitive to patient movement than MRI, अगर जैसा कि अपने comparison करें MRI से, तो MRI में क्यों होता है, कि small movement से भी आपकी image destroy हो जाती है, खराब हो जाती है, ऐसा यहाँ पे नहीं होता है, यह बहुत कम sensitive होती है patient के movement से, अगर comparison किया जाए MRI से, ठीक है, अपन MRI से comparison करें, sensitive यह भी होती है, यहाँ पे भी motion artifacts आते हैं, that means अगर patient move करेगा, तो motion artifacts आपको दिखाए देंगे, बट अगर comparison किया जाए MRI से, तो MRI के comparison में, यहाँ पे कम motion artifacts आपको देखने को मिलेंगे, diagnosis में eliminate the need of surgery and surgical biopsy, इस diagnosis से हमने एक चीज और eliminate कर दी, एक चीज और remove कर दी थी, need for surgery and surgical biopsy, कई बार क्या होता है कि किसी भी tissue की, अगर अपने को biopsy करनी होती है, तो वहाँ पे surgery करनी परती है, surgery करने के बाद हम tissue के क्या निगालते हैं, छोटा सा amount लेते हैं, और फिर उसके lab के अंदर examination किया जाता है, वो भी यहाँ पे eliminate हो चुका था, because हम 3D images से बहुत ज़्यादा, उस tissue के बारे में examine कर सकते हैं, diagnosis कर सकते हैं, जिससे हमको वहाँ पे surgery करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, या फिर surgical biopsy की बात की जाए, तो यहाँ पे जितनी भी रेडियेशन होती है, वो सारी के सारी transmit होके बाहर हो जाती है, पेशेंट की बोड़ी के अंदर नहीं रुखती, इस वज़े से यहाँ पे जो patient को dose है, वो कम लगती है, वैसा देखा जाए, तो X-ray के comparison में अगर बात करें, तो X-ray के comparison में city में dose जादा लगती है, बट efficient लगती है, that means इतनी भी जादा नहीं लगती है, तो यह सब थे आपके city के advantage, ठीक है, benefits अपने क्या, अब अपन बात करते हैं इसके disadvantages की, that means risk क्या क्या है, अगर अपन किसी भी person की, या फिर किसी भी body organ की, अपन अगर city कराते हैं, computer tomography scanning कराते हैं, तो उसमें अपने को क्या क्या disadvantage हो सकते हैं, उनके बारे में भी हम discuss कर लेते हैं, disadvantage हालांकि इसके बहुत कम है, बट फिर भी एक बार उनको discuss कर लेते हैं, risk of the city scanner, slightly increase in cancer from larger amount of radiation, radiation जदा लगने की वज़े से, यहाँ पर cancer के होने के chances जदा होते हैं, अगर अपन एक दो city कराते हैं, उसमें कुछ नहीं होता, बट अगर बार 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 city ही कराई जाती है, तो उससे क्या होगा, radiation dose जदा लगने से, यहाँ पर cancer के chances हो सकते हैं, not recommended for pregnant women, pregnant women के लिए recommended नहीं है, जैसा कि आपको पता है कि, जितनी भी ionizing radiation के जो diagnostic प्रोसेजर वो, pregnant women के लिए अपन recommended नहीं करते हैं, अब अपन बात करते हैं, contrast city की, ऐसा नहीं है कि, normal city की जाती है, contrast city भी की जाती है, अगर अपन contrast city की बात करें, mother should be restricted from breastfeeding their babies, for 24 to 48 hours after the contrast media is given, जब किसी भी mother को contrast media देके, उसके बाद में अगर उसकी city की जाती है, तो हम उसको restrict करते हैं, कि वो अपने baby को breastfeed ना कराई, कम से कम 24 to 48 hours, तो यह भी क्या है, disadvantage है इसका, slightly risk of serious allergic reaction to the contrast media, contrast media से थोड़ी allergic reaction हो सकती है, अगर यहाँ पर आपन जो city की आपकी जो, या फिर जो contrast city की अगर बात करें, तो contrast city की disadvantage वही होंगे, जो आपकी contrast की x-ray imaging या फिर fluoroscopy की होते हैं, और वेसी बात है, जो contrast के, या फिर contrast special radiography में, जो contrast के आपके disadvantage होते हैं, वही आपके city scanning में भी disadvantage होंगे, तो यहाँ पर अपना computer tomography topic complete होता है, इसी के साथ, अब next lecture में हम नया topic स्टार्ट करेंगे, थैंक्यू, साथ, जो झाल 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 झाल